किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़। आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस समय पर कम समय में पकने वाली वैरायटियों में दाना भराव का काम चल रहा है और ज़्यादा समय में पकने वाली वैरायटियों में फूल निकल रहे हैं और कई कई पर फलियां बन रही हैं। तो इस समय पर सोयाबीन में कई प्रकार की समस्याएं देखने को मिल रही हैं। तो यह वीडियो सोयाबीन में साप्ताहिक सलाह वीडियो है। इस वीडियो में हम विस्तार से बात करेंगे कि सोयाबीन में चौबीस अगस्त से तीस अगस्त के बीच में कौन कौन सी समस्याएं देखने को मिल रही हैं और हमें सोयाबीन में कौन कौन से काम करना चाहिए। तो इन सभी की पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास आए घंटे के निशान को ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों चलिए अब बात करते हैं कि इस समय पर सोयाबीन में कौन कौन सी समस्याएं देखने को मिल रही हैं। तो कुछ क्षेत्रों में किसानों को सोयाबीन में ज़मीन पर फलियां कटी हुई नजर आ रही हैं। तो फलियां काटने का काम चूहे भी कर रहे हैं और मामा गाय, नाइट क्वीन और ब्लू बीटल जैसे कीट भी कर रहे हैं। अगर चूहे का अटैक हो रहा है तो बाज़ार में उपलब्ध रेड पॉइजन का प्रयोग करें। आपको बाज़ार में कई प्रकार के बिस्कुट या केक मिल जाएंगे जो रेड पॉइजन का काम करते हैं, तो उसका प्रयोग आप कर सकते हैं। या जिंक ऑक्साइड को आटे के साथ मिक्स करके छोटी छोटी गोलियां बनाकर खेत की मेड़ या चूहे के बिल के पास डाल दीजिए। अगर मामा गाय, नाइट क्वीन या ब्लू बीटल सोयाबीन में फलियां काटने का काम कर रहे हैं तो इसके लिए आप क्विनल पोस्ट पच्चीस प्रतिशत ई सी का स्प्रे कीजिए। आप किसी भी कंपनी की क्विनल पोस्ट टेक्निकल वाली दवाई का प्रयोग कर सकते हैं। उसके आगे बात करें तो अगर आपने पछेती वैरायटी की बुआई की है या आपके सोयाबीन की बुआई लेट हुई है तो आपके सोयाबीन में फूल निकल रहे हैं तो फूलों को इल्लियाँ खा रही होगी। फूलों को इल्लियाँ खाने से सोयाबीन में अफलन की स्थिति पैदा हो सकती है। तो फूलों को खाने वाली इल्लियों को कंट्रोल करने के लिए आप एक एकड़ में साठ एम एल बायर की फेम कीटनाशक या साठ एम एल एफ एम सी की कोराजन कीटनाशक का स्प्रे कीजिए। अगर आपके सोयाबीन में इल्लियों का अटैक नहीं हो रहा है और सिर्फ रिंग कटर, गर्डल बीटल या चक्रभृंग, किसान भाइयों ये तीनों एक ही कीड़े के नाम है, इसको रिंग कटर, गर्डल बीटल या चक्रभृंग तीनों नाम से जाना जाता है। सिर्फ इसका अटैक हो रहा है तो इसके लिए आप बायर की अलांटो कीटनाशक का प्रयोग तीन सौ एम एल प्रति एकड़ या सिजेंटा की क्यूराक्रोन कीटनाशक का प्रयोग पाँच सौ एम एल प्रति एकड़ या इमामेक्टिन बेंजोएट पाँच प्रतिशत एस जी का प्रयोग सौ ग्राम प्रति एकड़ की दर से कीजिए। और अगर आपके सोयाबीन में रिंग कटर के साथ साथ पत्तियां खाने वाली इल्लियों का अटैक भी हो रहा है तो इसके लिए आप अडामा की प्लेथोरा कीटनाशक का प्रयोग तीन सौ पचास एम एल प्रति एकड़, बायर की सोलोमन कीटनाशक का प्रयोग एक सौ बीस एम एल प्रति एकड़ या सिजेंटा की अलीका कीटनाशक का प्रयोग अस्सी एम एल प्रति एकड़ की दर से कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपकी सोयाबीन में पीला मोजेक वायरस का अटैक हो रहा है तो आप सबसे पहले वायरस से ग्रसित पौधों को उखाड़कर खेत की मेड़ पर डालिए। उसके बाद आप सफ़ेद मक्खी को कंट्रोल करने के लिए दवाई डालिए, क्योंकि अगर आप सफ़ेद मक्खी को कंट्रोल कर लेते हैं तो सोयाबीन में पीला मोजेक वायरस का अटैक बहुत कम देखने को मिलेगा। सफ़ेद मक्खी को कंट्रोल करने के लिए आप इमिडाक्लोप्रिड, एसिटामिप्रिड, थायोमेथेक्सोम या डाइफेंथुरान में से किसी भी एक टेक्निकल का प्रयोग कर सकते हैं। अगर फफूंद जनित रोगों की बात करें तो इस समय पर कुछ क्षेत्रों में एंथ्राक्नोज व राइजोक्टोनिया, एरियल ब्लाइट जैसे खतरनाक रोगों का अटैक देखने को मिल रहा है। तो इसके लिए आप एक अच्छी फंगीसाइड का प्रयोग करें। अच्छी फंगीसाइड के रूप में आप एक्सेल की स्वाधीन फंगीसाइड का प्रयोग तीन सौ पचास ग्राम प्रति एकड़ या बी एस एफ की प्राइक्सर फंगीसाइड का प्रयोग एक सौ चालीस एम एल प्रति एकड़ की दर से कर सकते हैं। किसान भाइयों, यह रहा सोयाबीन में साप्ताहिक सलाह वीडियो। अगर आपके सोयाबीन में इन समस्याओं के अलावा कोई समस्या देखने को मिल रही है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और किसान भाइयों, अगर आपके सोयाबीन में दाना भराव का समय चल रहा है तो आप बोरोन और N P K zero zero पचास खाद का स्प्रे भी जरूर करें, लेकिन ध्यान रहे आप अपने फसल की स्थिति एवं बजट को देखकर ही किसी भी दवा का प्रयोग करें। वीडियो में बताई गई सभी दवाओं का प्रयोग करना आपके लिए ज़रूरी नहीं है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।